तेरी जलक शर्फी स्रिवली लाते करे जो हर्फी तो आज हम बताते हैं इस जंगल की क्या घास बाते और इस चंगल में आशी क्या खासेगी से लेकर इतना भी वाद है या चंगल इतनी किमती कि इसकी सुरचा के लिए कई कमांडों तियार किया गया तो आईए जानते हैं इसे जुड़ी हर एक बात ताकि आपको भी भारत के एक खाजाने के बारे में मालूम हो शके इस जंगल का नामें सेसा चलम जंगल या जंगल सेसा चलम पहाड़ियों के पांच लाग हेक्टेर से अधिक्षत में फैला हुआ है इस जंगल को लाल चंदन के वज़े से जाना जाता है और लाल चंदन सिर्फ आंद प्रदिस अच्छा इसबेस्टर टाक्स फोर्स के जमान करती है इंडिया टुडे मैक जिन में छपी रपोर्ट के अनुसार कुछ साल पहले लाल चंदन से करें बारेस और परतिसरत का लाब होने के वज़े से तसकर अपनी जान जोखी में डाल कर हर साल 2000 तन लाल चंदन चन्ने तोटी कोरिन कुलकता बंदरगाहों शिया और नेपाल तिब्बत के रास्ते चीन के पर्मू बजार तक पहुचाते थे लगड़ी एसबेस्टर की चादरों सर्शो की खली नारियल के रेसे और नमक के बीच शिपाकर एक अस्तान से दूसरे अस्तान पर ले जाते थे साल 2015 म बनानी के लिए इस्तामल किया जाता है बताए जाता है कि दवाये इत नक्री में सब से अधी में भी जिक्री किया गया है जापान में इसी अंत्र को बनाने के लिए प्रतिवास दोस्ट और लाल चंदन का इस्तेमाल हो रहा है वहां साधी के वक्त इसे देने की परंपरा है इससे बना फरनीशर काफी महांगा मिलता है माना यह भी जाता है कि न्यूक्लियर रियक्ट से होने वाली बीक्रार को रोकने के लिए जाल चंदन काफी मदरगार साबित होता है